उपचुनाव के प्रचार में जुटे CM Shivraj ने Khandwa में ही रात्रि विश्राम किया। सीएम ने बीजेपी विधि प्रकोष्ठ के अध्यक्ष मोहन गंगराडे के घर रात्रि विश्राम किया। सुबह उठने के बाद सीएम ने घर की बालकनी में आकर लोगों का अभिवादन भी किया और News 24 Madhya Pradesh Chhattisgarh से बात कर लोगों से गुड मॉर्निंग बोला।
गुड मॉर्निंग और Khandwa अद्भुत है, ये शब्द News 24 Madhya Pradesh Chhattisgarh से मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहे हैं। और इस समय आप देख पा रहे हैं Khandwa में गंगराड़े परिवार के यहाँ पर सीएम जो है रात्रि विश्राम किया है और अभी सुबह हुई है। देखिए सुबह की शुरुआत हम देखें सीएम की तो अखबार पढ़ रहे हैं, अखबारों में किस तरह के समाचार हैं, आ, पूरे प्रदेश पर जो है मुख्य खबरों पर सीएम की नज़र है। और देखिए जो गंगराड़े परिवार के सदस्य हैं वो उनके साथ बैठे हुए हैं और सुबह की अब पहली तस्वीर देख पा रहे हैं। Madhya Pradesh के CM Shivraj सिंह चौहान खबरों पर नज़र है, प्रदेश पर नज़र है। और जब सुबह सीएम की सुबह हुई और जब वो बाहर निकले तो News 24 Madhya Pradesh Chhattisgarh को सीएम ने गुड मॉर्निंग कहा। और जब पूछा गया कि Khandwa कैसा है, Khandwa की पहली सुबह कैसी है, आ, तो सीएम बोले Khandwa अद्भुत है। अब देखिए सीएम जो है आप देख पा रहे हैं कि सुबह की पहली चाय बालकनी में बैठकर सीएम चाय पी रहे हैं, चाय की चुस्कियाँ ले रहे हैं, चाय का लुत्फ उठा रहे हैं और साथ में जो उनके पास है वो अखबार है। आप देख पा रहे हैं कि एक के बाद एक अखबार पढ़ते आ रहे हैं और देखिए चाय के साथ इसकी शुरुआत हुई है। दरअसल हम बात करें तो Khandwa में सीएम चुनावी दौरे पर हैं। रात्रि में जो भोजन किया वो एक परिवार में किया और इस घर की बात करें जहां पर सीएम अभी मौजूद हैं, जो परिवार के सदस्यों ने बताया रात में सीएम ने हल्दी का दूध पिया और इसके बाद अब हम सुबह देख पा रहे हैं किस तरह की जो शुरुआत हुई है। देखिए सीएम के शेड्यूल की बात करें, सीएम तमाम जो खबरों पर नज़र बनाने के बाद जो उनकी दिनचर्या है वो योग के साथ होती है। तो जाहिर तौर पर है अभी सीएम चाय ले रहे हैं और चाय के बाद योग करेंगे। पूरे शेड्यूल की बात करें तो आज इसके बाद दादाजी धूनी वाले मंदिर में दर्शन करने भी जाएंगे, उसके बाद चुनावी सभा होंगी। Khandwa से हमारे जो साथी हैं इमरान खान। इमरान, आ, हम Khandwa में मौजूद हैं और देख पा रहे हैं कि जो तस्वीर है मध्य प्रदेश के मुखिया की है, इस तरह का नज़ारा आपको भी देखने को मिला है। देखिए उन्होंने हम जब बात की तो सबसे पहले गुड मॉर्निंग कहा। Khandwa के लोग हैं, क्या महसूस कर रहे हैं?
हाँ, बिल्कुल Khandwa के लिए अद्भुत है, क्योंकि जिस तरीके से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के लगातार सादगी भरे वीडियो आते हैं, उसमें एक वीडियो ये भी शामिल हो चुका है, क्योंकि लगा जो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज Khandwa में रुके, बीजेपी कार्यकर्ता के वहाँ रुके, सुबह से उठ के सादगी से लोगों को गुड मॉर्निंग कहा, साथ ही Khandwa की तारीफ भी की क्योंकि Khandwa जो है अद्भुत है। तो कहीं ना कहीं इस तरीके से नज़ारा एक बड़ा मैसेज की तरफ है, क्योंकि Khandwa में लोकसभा उपचुनाव है, इसलिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के अपने दिनचर्या की शुरुआत भी कर चुके हैं।
देखिए दिनचर्या की बात करें, देखिए हम बात करें, चूँकि सीएम यहाँ पर रुके हुए हैं, लोगों को इसकी सूचना है और सीएम की एक झलक पाने के लिए देखिए तमाम जो लोग हैं, आप नीचे तस्वीर देख पा रहे हैं। हालांकि मुख्यमंत्री के नाते जो सिक्योरिटी है यहाँ पर खासी देखी जा रही है, लेकिन हाँ सीएम जिसको देख पा रहे हैं तो उसके बाद मुस्कुरा देते हैं और जो लोग सीएम को देख पा रहे हैं उनकी जो है झलक पाने के लिए लोग यहाँ तक पहुँच रहे हैं। आ, बात करें आज सीएम इस परिवार में मौजूद हैं, यहाँ पर चाय की चुस्कियाँ ले रहे हैं, उसके बाद दादाजी धूनी वाले के दर्शन करने जाएंगे और उसके बाद सीएम का चुनावी दौरा शुरू होगा। कैमरामैन राघवेंद्र पांडे के साथ राकेश चतुर्वेदी, न्यूज़ 24 भोपाल।